Hello everyone, welcome again in learn with Dhritiman. आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं geography RBSE class six chapter one. इन प्रश्नों से आपका कंप्लीट चैप्टर हो जाएगा, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आसमान में दिखने वाले सात तारों के समूह को क्या कहते हैं? सप्तऋषि मंडल, स्मॉल बियर, सॉस पैन, उपरोक्त सभी। तो इसका आंसर क्या होगा? आसमान में दिखने वाले सात तारों के समूह को, सात तारे, तो सात तारे किसमें है? सप्तऋषि मंडल है, लेकिन स्मॉल बियर भी इसको कहा जाता है। सॉस पैन किसमें कहा जाता है? फ्रांस के अंदर इसको सॉस पैन कहा जाता है। तो इसका मतलब क्या है? इसका आंसर है उपरोक्त सभी, यानी सात तारों के समूह को सप्तऋषि मंडल भी कहा जाता है, स्मॉल बियर भी कहा जाता है और सॉस पैन भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर टू, सप्तऋषि मंडल को ब्रिटेन में क्या कहा जाता है? सप्तऋषि मंडल को ब्रिटेन में क्या कहा जाता है? Plough, small bear, Ursa Major या इनमें से कोई नहीं। प्लॉ का अर्थ होता है हल जैसी आकृति का, स्मॉल बियर, अरसा मेजर या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर है प्लॉ। ब्रिटेन में जो सप्तऋषि मंडल है उसको प्लॉ कहा जाता है, यानी हल के शेप होने की वजह से इसको प्लॉ कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर थ्री, सप्तऋषि मंडल के चार तारों के समूह को किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन है हमारे पास चौपाया, चारपाई, चेयर और मेज। इसमें आपने देखा होगा सप्तऋषि मंडल के अंदर टोटल सात तारे दिखाई देते हैं। सात तारों में चार एक चौकोर आकृति बनाते हैं, तो उसको हम नॉर्मली इंडिया में किस नाम से जाना जाता है? चौपाया जान कहते हैं उसको, चारपाई कहते हैं, चेयर कहते हैं या मेज कहते हैं। तो उसको चारपाई के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सप्तऋषि या स्मॉल बियर निम्न में से किसका हिस्सा है? सप्तऋषि या स्मॉल बियर निम्न में से किसका हिस्सा है? अरसा मेजर, सौर मंडल, उपरोक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए ऑप्शन के आधार पर बड़ा सिंपल सा दिखाई दे रहा है, सौर मंडल का ये हिस्सा बिल्कुल नहीं है, तो उपरोक्त दोनों भी नहीं हो सकता, तो या तो अरसा मेजर है या इनमें से कोई नहीं। सप्तऋषि मंडल जो है वो अरसा मेजर का हिस्सा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अरसा मेजर को अन्य किस नाम से भी जाना जाता है? अरसा मेजर को अन्य किस नाम से भी जाना जाता है? Small bear, Milky Way, great bear या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर है ग्रेट बियर। अरसा मेजर है उसको ग्रेट बियर के नाम से भी जाना जाता है। स्मॉल बियर क्या है? स्मॉल बियर सप्तऋषि मंडल है और मिल्की वे तो हमारी आकाशगंगा है। तो आपका सही आंसर है C, great bear. Next question, रात्रि में दिशा निर्धारण करने के लिए किस तारे को देखा जाता है? रात्रि में दिशा निर्धारण करने के लिए किस तारे को देखा जाता है?
ऑप्शन है हेली, ध्रुव, सूर्य या उपरोक्त सभी। अब देखिए, रात को सूर्य तो दिखाई नहीं देगा, तो मतलब ये ऑप्शन तो हो ही नहीं सकता। हेली, हेली एक पुच्छल तारा है, धूमकेतु है, ये भी नहीं होता, ये तो छह छिहत्तर साल में एक बार दिखाई देता है। तो ऑप्शन क्या है आपके पास? ध्रुव तारा। ध्रुव तारे को देखकर रात्रि में दिशा डिसाइड की जा सकती है। तो ऑप्शन क्या सही क्या है? बी, ध्रुव तारा। क्वेश्चन नंबर सेवन, ध्रुव किस दिशा को सूचित करता है? ध्रुव तारा है वो इनमें से किस दिशा को सूचित करता है? उत्तर, दक्षिण, पश्चिम या पूर्व? तो सही आंसर आप सभी जानते हैं, इसका आंसर है उत्तर दिशा। क्वेश्चन नंबर एट, ध्रुव का शाब्दिक अर्थ क्या है? ध्रुव का शाब्दिक अर्थ क्या है? अटल, चमकीला, नया या भक्त? तो इसमें से सही आंसर इसका है अटल। ध्रुव का जो शाब्दिक अर्थ है वो अटल है और इसीलिए इसको, क्योंकि ये एक ही दिशा में हमेशा दिखाई देता है, तो इसको हमारे भारतीय शास्त्रों में इसका जो अर्थ है वो अटल आता है। क्वेश्चन नंबर नाइन, ध्रुव तारे से संबद्ध लोक कथा में ध्रुव के माता पिता का नाम क्या था? ध्रुव तारे से एक्चुअल में ये जो क्वेश्चन है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं रखता है, लेकिन मैं नहीं चाहता कि कोई भी छोटी सी छोटी भी प्रश्न भी आपके यहाँ से छूटे, तो हम सभी प्रश्नों को लेकर चल रहे हैं ताकि हम कोई भी टॉपिक, कोई भी पॉइंट छूट ना जाए। इसका ऑप्शंस हैं उत्तानपाद सुनीति, उत्तानपाद सुरुचि, हिरण्यकश्यप व सुनीति और हिरण्यकश्यप व सुरुचि। तो इसका सही ऑप्शन है उत्तानपाद व सुनीति। क्वेश्चन नंबर टेन, आसमान में फैले तारे, उल्का, ग्रह, उपग्रह, धूमकेतु आदि क्या कहलाते हैं? आसमान में फैले तारे, उल्का, ग्रह, उपग्रह, धूमकेतु आदि क्या कहलाते हैं? नक्षत्र मंडल कहलाते हैं, सौर मंडल कहलाते हैं, आकाशगंगा कहलाते हैं या खगोलीय पिंड कहलाते हैं। तो देखिए, आसमान में फैले जो तारे, उल्का, ग्रह, उपग्रह ये जितने भी हैं, ये एक नेचुरल पिंड है, तो ये सभी क्या कहलाते हैं? खगोलीय पिंड कहलाते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा? डी, खगोलीय पिंड। क्वेश्चन नंबर इलेवन, तारे निम्न में से किसके मिश्रण से निर्मित होते हैं? तारे निम्न में से किसके मिश्रण से निर्मित होते हैं? ऑप्शन आपके पास है हाइड्रोजन में हीलियम, हाइड्रोजन में नाइट्रोजन, हीलियम में यूरेनियम और केवल हाइड्रोजन। क्या है इसका आंसर? इसका आंसर है हाइड्रोजन व हीलियम, ऑप्शन नंबर ए। सभी तारे सामान्य तौर पे हाइड्रोजन व हीलियम के बने होते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, समस्त खगोलीय पिंड असीम आकाश में बिखरे रहते हैं, इस असीम आकाश को क्या कहा जाता है?
समस्त खगोलीय पिंड असीम आकाश में बिखरे रहते हैं, इस असीम आकाश को क्या कहा जाता है? तो इसका ऑप्शन है आकाशगंगा, सौरमंडल, अंतरिक्ष और ब्रह्मांड। तो इसमें आपको एक चीज ध्यान देनी होगी, इसमें जो असीम प्रकाश है, असीम आकाश, सॉरी असीम आकाश को क्या कहा जाता है? आकाश वर्ड यहाँ यूज किया गया है। आकाश का मतलब होता है रिक्त स्थान, तो यानी खगोलीय पिंडों के बीच में जो रिक्त स्थान है उसके लिए खाली जगह है, उसके लिए आपको पूछा जा रहा है कि उसको क्या कहते हैं। तो उसके लिए आपका क्या आंसर आएगा? आकाशगंगा तो नहीं कह सकते क्योंकि आकाशगंगा में बहुत सारे तारे होते हैं। सौरमंडल भी नहीं कह सकते, उसमें भी आपका बहुत लिमिटेड वो होता है, जबकि ये तो असीम आकाश की बात कर रहा है जिसकी कोई सीमा ही नहीं है। अंतरिक्ष या ब्रह्मांड दोनों में से एक आंसर है, लेकिन ब्रह्मांड का मतलब तो क्या होगा, खगोलीय पिंड भी है और उसमें रिक्त स्थान में यानी खाली स्थान भी जो भी है वो सब कुछ आता है। तो ऑप्शन आपके पास क्या बचता है? अंतरिक्ष। तो आपका आंसर होगा अंतरिक्ष। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, विभिन्न तारों, उनके अवशेषों और मध्य में उपस्थित गैसों, धूलकण जो गुरुत्वाकर्षण के कारण बंधे हैं क्या कहलाते हैं? विभिन्न तारों, उनके अवशेषों और मध्य में उपस्थित गैसों, धूलकण जो गुरुत्वाकर्षण के कारण बंधे हैं क्या कहलाते हैं? अब देखिए यहाँ पर विभिन्न तारों मतलब बहुत सारे तारों की बात यहाँ पर की गई है, तो आंसर आकाशगंगा भी हो सकता है, निहारिका हो सकता है, मंदाकिनी हो सकता है, सप्तर्षि मंडल भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पर एक कॉमन उसके लिए कहा गया है, तो इसके लिए जो सबसे निहारिका और मंदाकिनी इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि वो आकाशगंगा के अंतर्गत आता है, यानी वो उसके नाम है पर्टिकुलर आकाशगंगाओं के। तो इसमें सबसे बेस्ट ऑप्शन क्या हो सकता है? आकाशगंगा। तो इसका आंसर क्या होगा? आकाशगंगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, तारों के छोटे समूह को क्या कहते हैं? तारों के जो छोटे समूह होते हैं जिसमें कुछ चुनिंदा तारे ही होते हैं उनको क्या कहा जाता है? आकाशगंगा कहा जाता है। आकाशगंगा में तो बहुत सारे अरबों तारे हो सकते हैं। नक्षत्र मंडल, हाँ इसमें पॉसिबल है। अंतरिक्ष, अंतरिक्ष तो बहुत बड़ी परिभाषा हो गई, वो तो खाली स्थान को कहा जाता है। और ब्रह्मांड, ब्रह्मांड तो अनंत है। तो तारों के छोटे समूह क्या कहा जा सकता है? केवल नक्षत्र मंडल। तो इसका आंसर होगा नक्षत्र मंडल। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, एक वर्ष में प्रकाश द्वारा तय की गई दूरी होती है। एक वर्ष में प्रकाश द्वारा तय की गई दूरी होती है, तो आप अच्छे से जानते हैं प्रकाश वर्ष है जो दूरी की एक इकाई है, और इसका आंसर है ल, देखते हैं लगभग 95 खरब किलोमीटर, लगभग पिचासी खरब किलोमीटर है, लगभग पचानवे अरब किलोमीटर है, या लगभग पिचासी अरब किलोमीटर है। तो इसका सही ऑप्शन क्या है? लगभग पिचानवे अरब किलोमीटर एक वर्ष, एक प्रकाश वर्ष में तय की गई दूरी मानी जाती है, पिचानवे अरब किलोमीटर।
क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, ब्रह्मांड उत्पत्ति का सबसे प्रचलित वैज्ञानिक सिद्धांत है। ब्रह्मांड उत्पत्ति का सबसे प्रचलित वैज्ञानिक सिद्धांत है ईश्वरवाद का सिद्धांत, बिग बैंग थ्योरी, उपरोक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। अब ईश्वरवाद का सिद्धांत क्या कहता है कि सभी ईश्वर से पैदा हुआ है, जो कुछ भी पैदा किया वो ईश्वर ने पैदा किया। बिग बैंग थ्योरी आप अच्छे से जानते हैं, बिग बैंग थ्योरी में ये कहा जाता है कि एक धमाका हुआ था कुछ टाइम पहले, तो उससे ही पूरा ब्रह्मांड का निर्माण हुआ है। ये उपरोक्त दोनों सिद्धांतों को मान्यता दी जाती है या इनमें से कोई नहीं। तो आपको एक बात ध्यान देनी होगी, यहाँ पे कहा गया है वैज्ञानिक सिद्धांत। वास्तविकता में ये दोनों सिद्धांत, ईश्वरवाद का सिद्धांत और बिग बैंग सिद्धांत दोनों ही मान्य हैं, लेकिन यहाँ पर केवल वैज्ञानिक सिद्धांत की बात कही गई है, सीधे वैज्ञानिक सिद्धांत के बारे में पूछा गया है, तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा बिग बैंग सिद्धांत। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, बिग बैंग विस्फोट कब हुआ? कब विस्फोट हुआ ये माना जाता है हमारे वैज्ञानिकों के द्वारा, तो उसका आंसर है लगभग 13.7 अरब वर्ष पूर्व बिग बैंग का जो विस्फोट हुआ था। क्वेश्चन नंबर 18, हमारा सौरमंडल किस आकाशगंगा का हिस्सा है? हमारा सौरमंडल किस आकाशगंगा का हिस्सा है? मंदाकिनी, ऐरावत पथ, मिल्की वे या उपरोक्त सभी। तो आप बताइए इसमें से क्या आंसर हो सकता है? मंदाकिनी, ऐरावत पथ, मिल्की वे या उपरोक्त सभी। अब आपको जानकारी के लिए बता दूं कि हमारा जो सौरमंडल है वो मिल्की वे में आता है और मिल्की वे के ही पर्यायवाची हैं। इनको दूसरे नामों से किस नाम से भी जाना जाता है? ऐरावत पथ के नाम से भी जाना जाता है, मंदाकिनी के नाम से भी जाना जाता है। ये एक ही आकाशगंगा के तीन नाम हैं। तो इसका मतलब क्या हो गया? इसका सही आंसर हो गया उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर 19, प्राचीन भारत में आसमान में प्रकाश की नदी की परिकल्पना किसके लिए की गई? प्राचीन भारत में आसमान में प्रकाश की नदी की परिकल्पना किसके लिए की गई? मतलब प्राचीन भारत में आसमान की प्रकाश की नदी है, इसके तौर पर किसकी कल्पना की जाती है? आकाशगंगा की की जाती है, सौरमंडल को कहा जाता है, शनि के छल्ले के लिए कहा जाता है या गुरु के छल्लों के लिए कहा जाता है? तो इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है आकाश गंगा। गंगा एक नदी के नाम पे रखी गई है, तो आकाश गंगा इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, पृथ्वी का निकटतम तारा कौन सा है? पृथ्वी का निकटतम तारा कौन सा है? सूर्य है, चंद्र है, हेली है या ध्रुव है? अब देखिए इसमें चंद्रमा तो वैसे ही हो गया क्योंकि ये तो पहली बात तो तारा ही नहीं, ये एक उपग्रह है। अब बात करते हैं सूर्य, हेली और ध्रुव की। तो सबसे निकटतम तारे की बात करते हैं तो सबसे निकटतम हमारा जो है सूर्य तारा ही है और ध्रुव तारा है वो उससे दूर है, हेली एक पुच्छल तारा है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर है सूर्य। सूर्य हमारे पृथ्वी का सबसे निकटतम तारा है।
क्वेश्चन नंबर 21, पृथ्वी का निकटतम तारा कितनी दूर स्थित है? यानी पृथ्वी का निकटतम तारा कौन सा है? सूर्य। तो हमसे कितनी दूर स्थित है? इसके ऑप्शन है 15 करोड़ किलोमीटर, अट्ठावन लाख किलोमीटर, 23 लाख किलोमीटर या तिरासी करोड़ किलोमीटर। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर है 15 करोड़ किलोमीटर दूरी पर सूर्य स्थित है पृथ्वी के। क्वेश्चन नंबर 22, पुच्छल तारे, जिसको हम धूमकेतु भी कहते हैं, में गैसीय पदार्थों की पूंछ के संदर्भ में सत्य कथन है। क्या सत्य कथन है? पुच्छल तारे की पूंछ अत्यधिक तीव्र गति होने से बनती है, यानी पुच्छल तारा बहुत तेजी से चलता है, इस वजह से उसकी पूंछ बनती है। पुच्छल तारे की पूंछ सदैव सूर्य के विपरीत होती है, यानी पुच्छल तारा जब चलता है तो उसकी जो पूंछ बनती है वो हमेशा सूर्य के विपरीत दिशा में बनती है। ये दोनों ही कथन सही है या इनमें से कोई नहीं? तो देखिए इसका आंसर दोनों ही सही है, क्योंकि ये बात सही है, पुच्छल तारा जब आता है सूर्य के पास तो सूर्य के विपरीत दिशा में उसकी पूंछ बन जाती है और इसी तरीके से जो पुच्छल तारे की जो पूंछ बनने का कारण है वो उसकी बहुत ज़्यादा तीव्र गति होना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 23, प्रत्येक छिहत्तर वर्ष में दिखाई देने वाले धूमकेतु कौन सा है? प्रत्येक छिहत्तर वर्ष में दिखाई देने वाला धूमकेतु कौन सा है? गैरी, हैली, स्टार्क या निकोलस? तो ये बहुत इजी ऑप्शन है, इसमें सबसे ज्यादा कॉमन नेम आपको दिखाई दे रहा होगा हैली। हैली एक धूमकेतु है जो हर छिहत्तर वर्ष में दिखाई देता है। इसका सही ऑप्शन क्या हो गया? बी, हैली। हैली पूर्व में किस वर्ष देखा गया था? हैली इससे पूर्व किस वर्ष देखा गया था? तो हैली को 2003 में देखा गया था, 2019 में देखा गया था, अठारह सौ नवासी में देखा गया था या 1986 में देखा गया था। तो देखिए पिछले छिहत्तर वर्ष में ही दिखाई दिया है, तो अठारह सौ नवासी तो संभव ही नहीं है क्योंकि इसको तो 100 वर्ष से भी अधिक समय निकल चुका है, तो ऑप्शन सी तो हो ही नहीं सकता। 2019, 2003 या 1986, तो इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है 1986 वर्ष में इसको देखा गया था और अब ये नेक्स्ट छिहत्तर वर्ष बाद दोबारा दिखाई देगा। Next question, question number 25, Halley पुच्छल तारा कब दिखाई देगा? हैली पुच्छल तारा कब दिखाई देगा? तो इसका ऑप्शन है आपके पास 2024 वर्ष में, दो हज़ार बासठ वर्ष में, 2044 वर्ष में और 2064 वर्ष में। तो आपने देखा था कि इससे पहले हैली कब दिखाई दिया था? 1986 में। तो आपने छिहत्तर वर्ष बाद दिखाई देता है, हर छिहत्तर साल बाद दिखाई देता है हैली तारा, तो उसमें बासठ वर्ष जोड़ दीजिए तो क्या आंसर आ जाएगा आपके पास? दो हज़ार बासठ, यानी दो हज़ार बासठ में हैली पुच्छल तारा दोबारा दिखाई देगा। क्वेश्चन नंबर 26, असंख्य आकाशगंगाओं के समूह को क्या कहा जाता है? असंख्य आकाशगंगाओं के समूह को क्या कहा जाता है? तो इसके ऑप्शन हमारे पास है नक्षत्र मंडल, मंदाकिनी, अंतरिक्ष और ब्रह्मांड। तो अब इसमें ऑप्शन देखिए नक्षत्र मंडल, नक्षत्र मंडल तो कुछ तारों के समूह को कहा जाता है, तो यहाँ तो असंख्य आकाशगंगाओं की बात हो रही है तो ये तो हो ही नहीं सकता।
मंदाग्नि, ये खुद एक आकाशगंगा का नाम है, तो ये भी ऑप्शन संभव नहीं है। अंतरिक्ष, अंतरिक्ष यहाँ पर खाली स्थान के लिए यूज किया जाता है जो खगोलीय पिंडों के बीच में होता है, तो ये भी संभव नहीं है। ब्रह्मांड ही एक लास्ट ऑप्शन बचता है, तो इसका सही आंसर क्या होगा? असंख्य आकाशगंगाओं के समूह को क्या कहते हैं? ब्रह्मांड कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 27, ग्रह के चक्कर लगाने वाले खगोलीय पिंड को क्या कहते हैं? ग्रह के चक्कर लगाने वाले खगोलीय पिंडों को क्या कहते हैं? ग्रह, तारा, उपग्रह, धूमकेतु। तो आप अच्छे से जानते हैं ग्रह के चक्कर लगाने वाले, ग्रह के चक्कर ग्रह नहीं लगाता है, तो ऑप्शन वन नहीं हो सकता। तारा, ग्रह तो खुद ही तारे के चक्कर लगाता है, तो ये ऑप्शन भी संभव नहीं है। धूमकेतु, ये भी ऑप्शन संभव नहीं है, तो उपग्रह ही एक आंसर बचता है, तो उपग्रह आपका सही आंसर है। ग्रह के चक्कर कौन लगाता है? उपग्रह। तारे किसके प्रकाश से चमकते हैं? तारे किसके प्रकाश से चमकते हैं? ऑप्शन हमारे पास है ग्रह के प्रकाश से, सूर्य के प्रकाश से, आकाशगंगा के प्रकाश से या स्वयं के प्रकाश से। यहाँ तारे की बात हो रही है तो ग्रह के प्रकाश से भी संभव नहीं है। सूर्य के प्रकाश, सूर्य खुद एक तारा है, और दूसरी बात इसका मतलब दूसरे तारे की रोशनी से नहीं चमकता है। आकाशगंगा के प्रकाश से यहाँ पे बहुत सारे तारे होते हैं, तो वास्तविकता में जो तारे किसके प्रकाश से चमकते हैं उसका सही आंसर है स्वयं के प्रकाश से। तारे हमेशा स्वयं के प्रकाश से चमकते हैं। इसका सही आंसर होगा डी। क्वेश्चन नंबर 29, सभी ग्रह या उपग्रह किसके प्रकाश से चमकते हैं? सभी ग्रह या उपग्रह किसके प्रकाश से चमकते हैं? इसके ऑप्शन है ग्रह के प्रकाश से, तारे के प्रकाश से, आकाशगंगा के प्रकाश से या स्वयं के प्रकाश से। जब ग्रह या उपग्रह की बात आती है तो वो किसके प्रकाश से चमकते हैं? तो इसके आप सभी लोग जानते हैं ये चमकते हैं तारे के प्रकाश से। तो सही ऑप्शन क्या होगा? बी। क्वेश्चन नंबर 30, ये इसका लास्ट क्वेश्चन है। रात में चमकने वाले तारे दिन में नहीं दिखाई देते हैं क्योंकि? इसका सही ऑप्शन है सूर्य के निकट होने के कारण दिन में तारे गायब हो जाते हैं, तारों की रोशनी बहुत कम होती है या वायु प्रदूषण के कारण। किस कारण हमें रात में चमकने वाले तारे दिन में नहीं दिखाई देते हैं? तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर है सूर्य के निकट होने के कारण इसकी रोशनी दिन में इतनी ज़्यादा हो जाती है कि हमें और तारे नहीं दिखाई देते हैं। तो इसलिए इसी के साथ आपका ये चैप्टर कंप्लीट होता है। जिसने RBSE के Class-6 के चैप्टर 1 को पढ़ा हुआ है वो इस क्वेश्चंस करने के बाद उसमें और कोई भी फैक्ट इसमें नहीं छोड़ा गया है। तो उम्मीद करता हूँ आपको एक आ, समझ में आया होगा, और कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में डालिएगा। Thank you.